दोस्तों PHP में आज हम बात करते हैं एक और मेथड की जो होता है unset method. तो इसको समझने के लिए हम लोग चलते हैं एक कोड में, कोड एडिटर पर एक प्रोग्राम बनाते हैं। तो देखिए ये मैंने यहाँ पर unset method के लिए पहले तो unset method का क्या काम है वो मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जैसे मैंने एक डेमो क्लास बनाई, ठीक है। डेमो क्लास में मैंने यहाँ पब्लिक नेम एक प्रॉपर्टी बनाई, प्राइवेट सैलरी एक प्रॉपर्टी बनाई, यहाँ पर मैंने वैल्यू को सेट कर दिया और यहाँ पर मैंने पब्लिक फंक्शन is set बनाया। यहाँ पर is set का काम नहीं है तो इस सेट फंक्शन को मैं कर देता हूँ unset, ठीक है। लेकिन उसके पहले मैं इस कोड को कमेंट कर देता हूँ और इसको हम लोग बाद में बनाएंगे। तो मैंने $obj new बनाया और $obj को मैंने प्रिंट किया, तो आप ये देख रहे हैं यहाँ पर जो obj का ऑब्जेक्ट है वो मेरे को मिल गया, प्रिंट किया तो। अब यहाँ पर नेम देखिए प्राइवेट है और डेमो जो है प्राइवेट प्रॉपर्टी है, नेम प्राइवेट है और डेमो जो है वो सैलरी जो है वो प्राइवेट है और नेम जो है वो पब्लिक प्रॉपर्टी है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर मान लो unset कर देता हूँ, तो मैंने यहाँ पर unset कर दिया और $obj कर दिया, तो इसका मतलब ये डिस्ट्रॉय हो गया, ये जो ऑब्जेक्ट है वो डिस्ट्रॉय हो गया। तो ये वैल्यू हमको मिलेगी क्या? ये वैल्यू नहीं मिलेगी और यहाँ पर आ जाएगी एरर। क्या एरर आ जाएगी? यहाँ पर अनकेच आर्ग्यूमेंट की एरर है, यानी कि ये जो वेरिएबल है ये डिस्ट्रॉय हो गया कंप्लीटली। उसी तरीके से अगर मान लो मेरे को यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर मैं इको करता हूँ सिंपल, मैंने यहाँ पर इस फंक्शन को कॉल कर लिया, ठीक है, तो इस फंक्शन को मैंने कॉल किया और यहाँ पर अगर मान लो मैंने इको किया, यहाँ पर मैंने लिखा इको $obj arrow name, तो क्या होगा, मुझे यहाँ पर नेम की वैल्यू मिल जाएगी। तो नेम की वैल्यू, ये नेम की वैल्यू यहाँ पर मेरे को मिल गई। अब अगर मान लीजिए मैंने यहाँ पे कर दिया unset और unset के बाद में यहाँ पर मैंने कर दिया $obj arrow name, तो इसका क्या मतलब होगा? इसका मतलब यहाँ पर ये होगा कि ये जो एरर है, क्योंकि ये डिस्ट्रॉय हो गया, ये डिस्ट्रॉय हो रहा है तो ये इको नहीं होगा, क्योंकि ये नेम जो है वो मेमोरी से डिस्ट्रॉय हो गया, unset हो गया। इसका मतलब यहाँ पर ये है। अब अगर मान लो मैं सैलरी एक प्राइवेट वेरिएबल है, तो अगर मैं यहाँ पे प्राइवेट वेरिएबल को करता हूँ, यहाँ पर प्राइवेट वेरिएबल को मैं unset करता हूँ, तो देखिए यहाँ पर क्या एरर आ रही, can not access the private property. तो यहाँ पर हम लोग, तो इसका मतलब ये है कि ये जो unset है ना, ये जो unset है वो इस प्राइवेट वेरिएबल को एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, तो अगर मेरे को यहाँ पर इस वेरिएबल को अगर unset करना है तो मुझे यहाँ पर एक फंक्शन, मैजिक फंक्शन यूज करना पड़ेगा। और वो मैजिक फंक्शन क्या है, वो मैजिक फंक्शन है यहाँ पर अंडरस्कोर अंडरस्कोर unset. तो यहाँ पर अंडरस्कोर अंडरस्कोर तो आ गया, यहाँ पर मैं इसको अनसेट कर देता हूँ और ये प्रॉपर्टी आ गया, तो dollar this arrow dollar property कर दूंगा मैं, है ना। यहाँ पर मुझे क्या करना है, अनसेट कॉल करना है, तो मैं यहाँ अनसेट को कॉल कर देता हूँ और यहाँ पर मैं डॉलर this arrow और यहाँ पर डॉलर प्रॉपर्टी कर दूंगा। तो ये वैल्यू क्या है यहाँ पर हो जाएगी अनसेट, ठीक है। तो अभी मैं इसको रन करता हूँ, तो यहाँ पर मैंने देखो अनसेट किया, अनसेट किया तो ये वैल्यू अनसेट हो गई और ये रिजल्ट यहाँ पर मेरे को मिल गया। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो अनसेट फंक्शन है, नॉर्मल PHP का जो अनसेट फंक्शन है, ये प्राइवेट मेंबर को एक्सेस नहीं कर पाता। अब अगर इसको प्राइवेट मेंबर को एक्सेस करना है हमको, तो हमको एक फंक्शन यहाँ लिखना पड़ेगा जो कि होगा अंडरस्कोर अंडरस्कोर unset और यहाँ पर हमको पास करना पड़ेगा वो नेम। उसके बाद ये अनसेट क्या करेगा, ये अनसेट इस प्रॉपर्टी को कर देगा अनसेट, यानी कि मेमोरी से डिस्ट्रॉय कर देगा, जिस तरीके से हम लोग ऑब्जेक्ट के बाहर डिस्ट्रॉय करते हैं।